हेलो, नमस्कार। Biggboss16 घर के अंदर साफ साफ दिख रहा है, जब अब्दू आए थे तो ये तो पता था कि वो कहीं ना कहीं शिव ठाकरे से अच्छे से बात कर रहे हैं। घर के अंदर वही एमसी स्टैन से अच्छे से बात कर रहे हैं। Sajidkhan में भी थोड़ी सी नाराज़गी ज़रूर नज़र आई और वहीं अगर हम बात करें तो NIMRIT में भी नाराज़गी नज़र आई। Sajidkhan से के साथ उतना लगा नहीं कि कुछ ऐसा है, लेकिन NIMRIT के साथ साफ साफ फील हुआ कि अब्दू मिले ज़रूर और गले मिले, बातचीत की थोड़ी बहुत, लेकिन उस लेवल पे वो इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं बातचीत करने पे, जिसके पीछे का मेन कारण क्या है किसी को भी घर के अंदर नहीं पता। भले वैसे आप लोग बताएं आपको क्या लगता है कि इसके पीछे का कारण क्या है। NIMRIT के साथ जो इतनी अच्छी बॉन्डिंग थी, एक दोस्ती थी, उसको टूटने के पीछे का आपको क्या लगता है कि क्या कारण होगा? देखिए, मुझे लगता है एक कारण जो तो जो था वो तो था ही था Sajidkhan वाला, कि घर के अंदर जब वो थे तो इतना ज़्यादा Sajidkhan ने वो कहा कि भाई दूर रहो, दूर रहो, दूर रहो, तुम ऐसे लग रहे हो, तुम वैसे लग रहे हो। कहीं ना कहीं वो तो माइंड में अब्दू के बैठा ही बैठा है। लेकिन जब वो हमें टीवी पे देखने को दिखा तो वो कुछ और भी ज़्यादा बुरा लगा। ऐसा लगा कि अब्दू, पता नहीं अब्दू ने क्या गलत कर दिया। और मुझे लगता है कि जब घर के बाहर अब्दू आए तो ऑफकोर्स उन्हें ये फीडबैक मिला होगा कि टीवी पे जब हमने ये देखा तो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा और तुम एक लाचार आ, की तरह नज़र आ रहे थे घर के अंदर, जैसे कि मतलब तुमने कुछ ऐसी गलती कर दी हो जो कि आज तक किसी ने दुनिया में की ही नहीं, या फिर तुमने कुछ ऐसी चीज़ कर दी हो जो कि एक बहुत बड़ी गलत चीज़ है, जिसमें मुझे नहीं लगता कि अब्दू ने कुछ गलत किया था। अब्दू कह भी रहे थे, सफाई भी दे रहे थे घर के अंदर कि यस लाइकिंग थी, लेकिन हफ, दो हफ्ते पहले, अब ऐसा कुछ नहीं था, जब से मैंने कंट्रोल किया है तो कुछ नहीं था। लेकिन साजिद बार बार कहते जा रहे थे नहीं नहीं, है है है, इसमें ज़बरदस्ती कहीं ना कहीं NIMRIT को भी घसीट दिया। NIMRIT ने भी मुंह पे कह दिया था अब्दू को, देखिए अब्दू मेरा तेरे साथ कुछ नहीं हो सकता आगे, ऐसा कुछ नहीं है, मेरा बाहर घर में बॉयफ्रेंड है। अब्दू मेरे को लगता है उस समय मेंटली सच में उसमें प्रेशर आ गया था, क्योंकि अब्दू एक ऐसा इंसान है जो कि प्रेशर को अच्छे से झेल लेता है, मुस्कुराते हुए, स्माइल करते हुए, वो पता नहीं चलने देता कि उसके माइंड में अभी क्या चल रहा है और क्या नहीं। तो किसी को भी वो नहीं लगा कि अब्दू प्रेशर में था। लेकिन जब अब्दू घर के बाहर गया तो ऑफकोर्स उसे समझ आया होगा कि यस, आ, कहीं ना कहीं ये जो घर के अंदर इंसिडेंट हुआ है, जो मुझ पे मुझे कहा गया है कि तुम प्यार नहीं कर सकते NIMRIT से, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम दूर रहो, ये रहो। अब अब्दू जब घर के अंदर आए हैं तो उन्होंने घर अपने माइंड में ये बात बिल्कुल फिक्स ही कर ली है कि NIMRIT के साथ मुझे ज़्यादा अटैच होना ही नहीं है, और ये हमें साफ-साफ दिखाई भी दे रहा है। अब देखना ही है कि आगे कब तक ये चलता है, क्योंकि कल तो मुझे जेन्युइनली बुरा लगा NIMRIT के लिए, क्योंकि जब घर के अंदर एक ही कमरे में बैठे हुए थे ये चार लोग, जिसमें अब्दू थे, शिव ठाकरे थे, sumbul थी और NIMRIT थी। तो अब्दू ने शिव ठाकरे को तो गुड नाइट कहा, sumbul को भी गुड नाइट कहा, लेकिन वहाँ से उन्होंने देखा ज़रूर NIMRIT की तरफ, लेकिन गुड नाइट नहीं कहा और बाहर जाने लगे। तो कहीं ना कहीं बुरा ज़रूर लगा कि शायद अब्दू को ऐसी बात ज़रूर कोई पिंच हो गई है बहुत ही ज़्यादा, जो कि वो इस लेवल पे जा चुके हैं। क्योंकि अब्दू नॉर्मली ऐसा नहीं कि अब्दू को दिल में कुछ बुरा है NIMRIT के लिए, लेकिन अब्दू कुछ ना कुछ एक पॉइंट ज़रूर है कि वो एक उन्होंने लिमिट बना करके रखी कि इस लिमिट के बाहर मैं अब किसी भी कीमत पे नहीं जाऊंगा। या फिर मुझे लगता है कि वो उन्होंने ये सोचा हुआ कि मैं इनिशिएट अब नहीं करूँगा, चाहे वो दोस्ती ही क्यों ना हो, क्योंकि मुझे लगता है कि उनके दिमाग में वो बात बहुत गहरी तरीके से बैठ गई है, रॉन्ग वे में, रॉन्ग वे में बैठ गई है। क्योंकि जिस तरह से साजिद ने वो बात कही थी ना, तो शायद वो आ, कुछ और तरीके से भी साजिद समझा सकते थे, लेकिन वो शायद उन्हें समझाने में गलती हो गई, जो कि अब्दू ने कहीं ना कहीं उस बात को इस तरीके से ले लिया है कि अब दोस्ती ही नहीं रखनी है NIMRIT के साथ, एक कैजुअल घर का सदस्य की तरह रहो, गुड मॉर्निंग गुड नाइट, ज़्यादा बातचीत करने की ज़रूरत नहीं है, आ, आते हो गले मिल लो, थोड़ा अगर कुछ बात हो गई वो कर लो, लेकिन ऐसा कुछ खास स्पेशल जेस्चर दिखाते हुए अब्दू बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे हैं। तो वेल, यहाँ पे आपको क्या लगता है किस कौन इसके पीछे मेन है? क्या आपको लगता है कि अब्दू के दिमाग में जो साजिद ने वो डाला था वो बहुत ज़्यादा घुस चुका है, या फिर आपको लगता है कि नहीं साजिद उस समय सही थे, लेकिन अब्दू जो घर के बाहर जा कर के आए हैं वो बहुत गलत हुआ है, वहाँ पे उन्हें कुछ कहा गया है और फिर उनका दिमाग चेंज हुआ है। जो भी आपको कहना ज़रूर कहें, लेकिन मैं ये कहूँगा कि कल ज़रूर जब NIMRIT ने नब रात को Ro गई थी तो लगा कि यस NIMRIT कहीं ना कहीं जेन्युइनली दिल से अब्दू को रिस्पेक्ट करती है, लेकिन अब अब्दू के मन में जो बात बैठी हुई है ना वो शायद नेक्स्ट लेवल तक जा चुकी है। आपको क्या कहना कमेंट बॉक्स में लिखें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।